नमस्कर दोस्तो आज किस वीडियो में हम आपको बताएंगी कि पिक कर्ट अप्लिकेशन को कैसे यूज़ कर सकते हैं जिहां गई जाप भी जानना चाहते हैं कि पिक कर्ट अप्लिकेशन क्या है और उसे कैसे यूज़ कर सकते हैं तो गई जाज किस वीडियो को स्टार्ट से लेकर एंड तक पूरा दिखना वीडियो स्टार्ट करने से पहले भी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लेश सब्सक्राइब कर लिजिए और बैल आइकन को प्रेस करके ओल पर सेट कर लिजिएगा जिससे आने वाले वीडियो की अप्लिकेशन को डाउनलोड करना है तो गई जहां पर मैंने इस अप्लिकेशन को पहले से ही डाउनलोड करके रखा है इसके बाद गई जहां पर आप देख सकते हैं यहां पर आप इस अप्लिकेशन के डाउनलोडिंग देखने को मिल जाती है और इस अप्लिकेशन के पिककर्ट अप्लिकेशन में फोटो को एडिट कर सकते हैं और गई जहांपर आप देख सकते हैं यहांपर आप एडिट कर सकते हैं इसके बाद गई जहांपर आप देख सकते हैं यहांपर आपको कई सारे टेंपलेट देखने को मिल जाते हैं यहांपर आप टेंपलेट में फ पिककट एप्लिकेशन को उपन करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको एक एड़ सो रही है इस एड़ को यहाँ पर आपको क्लोज करना है एड़ को क्लोज करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको कई सारे टेंपलेट को मिल जाते हैं तो गई जहांपर आप देख सकते हैं यहांपर आपको create का option देखने को मिल जाता है create का option पर click करने के बाद गई जहांपर आप देख सकते हैं यहांपर आप अपनी gallery से photo को select करके edit कर सकते हैं इसके बाद गई जहाँ पर आपको template का option देखने को मिल जाता है template में यहाँ पर आपको कई सारे अलगले template देखने को मिल जाते है यहाँ पर जिस पर template को select करना चाते हूं इस template को यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकती है तो गई जहाँ पर आपको scroll down करते हूं नीचे के और आना है और गई जहाँ पर आपको कई सारे अलगले टेंपलेट देखते को मिल जाते हैं, तो गई जहाँ पर मैं इस टेंपलेट को सेलेक्ट करता हूँ, इस टेंपलेट को सेलेक्ट करने के बाद गई जहाँ पर आप दीख सकते हैं, यहाँ पर अपने phone की gallery open हो चुकी है तो गई जहां से मैं एक photo को select करता हूँ यहाँ पर आप जिस भी photo को edit करना चाहते हैं उस photo को यहाँ पर आप select कर सकते हैं तो गई जहाँ पर मैं इस photo को select करता हूँ इस photo को select करने के बाद गई जहाँ पर आपको एक add सो रही है इस add को यहाँ पर आपको cut करना है तो गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने add को cut कर लिया add को cut करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको इस तरह का interface देखने को मिल जाता है, तो गई जहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर template में photo add हो चुका, और गई जहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको crop का option देखने को मिल जाता है, यहां पर आप फोटो को क्रॉप करना चाहते तो गई जहां पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप फोटो को क्रॉप कर सकते हैं इसके बाद गई जहां पर आपको उपर के और टिक के ओप्सन पर क्लिक करना है टिक के अप्सन पर क्लिक करने के बाद गई जहांपर आप देख सकते हैं यहांपर फोटो का बेक्राउंड रिमूव हो जाएगा तो गई जहांपर आप देख सकते हैं आप आपको कुछ टाइम के लिए वेट करना है तो गई जहाँ पर आप इस तरह से कर सकते है इसके बाद गई जहाँ पर आप देख सकते है यहाँ पर आपको tick option पर click करना और गई जहाँ पर आप देख सकते है यहाँ पर आपको कई सारे अलगलग category देखने को मिल जाती है यहाँ पर आपको template में अलग लग कई सारी category देखने को मिल जाती है यहाँ पर आपको अलग लग category के template को select करना चाती है उस category के template को यहाँ पर आप select कर सकती है इसके बाद गई जहाँ पर आपको background का option देखने को मिल जाता है यहाँ पर आपको अलगले category वाइज कई सारे background देखने को मिल जाते है यहाँ पर आप जिस पर background को select करना चाते है उस background को यहाँ पर आप select कर सकते है तो गई जहाँ पर आपको अलगले category वाइज कई सारे background देखने को मिल जाते है इसके बाद गई जहाँ पर आपको effect का option देखने को मिल जाता है effect का option पर click करने के बाद गई जहाँ पर आपको अलग लग category वाई कई सारे effect देखने को मिल जाती है यहाँ पर आप जिस पर effect को add करना चाते है उस effect को यहाँ पर आप add कर सकते है तो गई जहां प्रब देख सकते हैं प्रब को cloth का option देखने को मिल जाता है यहां प्रब cloth को change करना चाते हैं तो गई जहां प्रब cloth को change कर सकते हैं इसके बद गई जहां प्रब को filter का option देखने को मिल जाता है यहाँ पर आप जिस पी filter को add करना चाते है उस filter को यहाँ पर आप add कर सकते है तो गई जहाँ पर आपको अलगले category वाइज कई सारे filter देखने को मिल जाते है यहाँ पर आप जिस पी filter को add करना चाते है उस filter को add कर सकते है इसके बाद गई जहांपर आपको AI art का option देखने को मिल जाता है, यहांपर आप फोटो को AI art करना चाते हैं तो गई जहांसे आप AI art कर सकती है, इसके बाद गई जहांपर आपको sticker का option देखने को मिल जाता है, इसके बाद गई जहाँ पर आपको text का option देखने को मिल जाता है text का option पर click करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको अलग लग कई सारे point देखने को मिल जाते हैं यहाँ पर आपको अलग लग category वाइज कई सारे point देखने को मिल जाते हैं यहाँ पर आप जिस पर पॉंट को add करना चाते हैं, उस पॉंट को यहाँ पर आप add कर सकते हैं, तो गई जहाँ पर मैं इस पॉंट को select करता हूँ, इस पॉंट को select करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आप जो पर type करना चाते हैं, वो यहाँ पर कर सकते हैं तो गई जहां पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप टेक्स को एड़ कर सकते हैं इस तरह से आप इजी तरीके से पिकट अप्लिकेशन में फोटो को एडिट कर सकते हैं फोटो को एडिट करने के बाद गई जहां पर आप देख सकते हैं तो गई जहां पर आपको और save option पर click करना है save option पर click करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर photo gallery में save हो चुका है तो गई जहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप easy तरीके से photo को gallery में save कर सकते हैं और गई जहाँ पर आपको एक add सो हो रही है इस एड को यहाँ पर आपको cut करना है एड को cut करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर pick cut application में photo edit हो चुका है तो गई जहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप easy तरीके से pick cut application में photo को edit कर सकते हैं इसके बाद गई जहाँ पर आप फोटो को शेयर करना चाहते हैं तो गई जहाँ पर आपको कई सारे अलग लग ओप्सन देखने को मिल जाते हैं तो गई जहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप पिकट अप्लिकेशन को यूज कर सकते हैं कैसा लगा इस वीडियो आप हमें कमेंट करके जरूर बताए और अब भी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब ने किया तो प्लेज सब्सक्राइब कर लिजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ओल पर सेट कर लिजिए गा जिससे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आ को में तरेगी